दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं गोविंदा की। जी हाँ, एक ऐसा कलाकार जिसने हिंदी सिनेमा को एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी। सन 1986 में अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाले गोविंदा ने सन उन्नीस सौ इक्यानवे तक बहुत सी एक्शन फिल्मों में काम किया, लेकिन उनका गोल्डन पीरियड अभी शुरू होना बाकी था और वो था सन उन्नीस सौ बयानवे। जी हाँ दोस्तों, ये वो साल था जब गोविंदा ने डेविड धवन के साथ शोला और शबनम जैसे सुपरहिट फिल्म दी। बस इसके बाद गोविंदा नहीं रुके। गोविंदा ने दर्शकों की नब्ज पकड़ ली थी। उनको ये समझ आ गया था कि दर्शक उनको कॉमेडी करते हुए देखना चाहते हैं। बस फिर क्या था, गोविंदा ने एक्शन फिल्मों से किनारा कर लिया और सिर्फ कॉमेडी फिल्में करने लगे। ये वो वक्त था जब लोग सोशल मीडिया पर ट्रेलर या टीजर देखकर नहीं बल्कि थिएटर के बाहर लगे पोस्टर पर गोविंदा को देखकर फिल्म देखने जाते थे। गोविंदा की जोड़ी डेविड धवन के साथ हिट साबित हुई। अपने फिल्मी करियर में गोविंदा ने डेविड धवन के साथ 16 फिल्मों में काम किया, जिसमें से ज्यादातर सुपरहिट हुई। अब गोविंदा का स्टारडम उनके सर चढ़कर बोल रहा था। वो कभी भी समय से शूटिंग पर नहीं पहुंचते थे। उनके बर्ताव से उनके साथ काम कर रहे सह कलाकार, उनके प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भी परेशान थे। अपने फिल्मी करियर के पीक टाइम पर गोविंदा ने राजनीति में प्रवेश करने का फैसला किया। 2004 से 2009 तक वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से सांसद रहे, परंतु राजनीति उनको रास नहीं आई। जब तक गोविंदा को अपनी गलती का एहसास हुआ, तब तक बहुत देर हो चुकी थी और फिल्म इंडस्ट्री अब अपने हीरो नंबर वन को छोड़कर काफी आगे निकल चुकी थी। आपको शायद विश्वास न हो, परंतु ताल, देवदास, ग़दर एक प्रेम कथा और चांदनी जैसी सुपरहिट और बड़े बैनरों की फिल्में पहले गोविंदा को ऑफर हुई थी, लेकिन गोविंदा ने बहुत अजीबो-गरीब कारण बताकर इन फिल्मों को रिजेक्ट कर दिया। गोविंदा ने कई मौकों पर यह भी कहा है कि उन्हें जेम्स कैमरून द्वारा निर्देशित फिल्म अवतार ऑफर हुई थी और फिल्म का टाइटल उन्होंने ही कैमरून को सुझाया था, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को करने से इनकार कर दिया क्योंकि वह अपने शरीर को नीला रंगने के इच्छुक नहीं थे। उनके दावों को सोशल मीडिया पर बड़े पैमाने पर ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा। न तो कैमरून और न ही अवतार फ्रेंचाइज के किसी सदस्य ने इस दावे के सच होने की पुष्टि की है। जनवरी 2008 में गोविंदा मुंबई के फिल्मिस्तान स्टूडियो में मनी है तो हनी है नाम की फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। सेट पर संतोष राय नाम का व्यक्ति गोविंदा के काफी पास आ गया। सिर्फ इतनी सी बात पर गोविंदा ने अपना आपा खो दिया और उस व्यक्ति को सबके सामने थप्पड़ मार दिया। इसके लिए गोविंदा की काफी आलोचना भी हुई। इसके लिए छह साल तक कोर्ट में केस चला और अंत में गोविंदा ने लिखित में अपनी गलती के लिए माफी मांगी। पिछले 12 सालों में गोविंदा की सिर्फ दो फिल्में भागम भाग और पार्टनर हिट हुई हैं और ये भी गोविंदा की सोलो फिल्में नहीं थी। भागम भाग में उनके साथ अक्षय कुमार थे जबकि पार्टनर में सलमान खान। अपने व्यवहार और समय के साथ तालमेल न बैठा पाने के कारण आज गोविंदा के पास कोई बड़ी फिल्म नहीं है।
गोविंदा अपने पतन के लिए बॉलीवुड को जिम्मेदार ठहराते हैं, लेकिन असल में वो अपने करियर को खत्म करने के लिए खुद ही जिम्मेदार हैं। पिछले पाँच से छह सालों में गोविंदा की मात्र तीन फिल्में आ गया हीरो, फ्राइडे और रंगीला राजा रिलीज हुई हैं, जो कि डिजास्टर साबित हुई। पब्लिक ने इनको सिरे से नकार दिया। उम्मीद है कि गोविंदा अपनी प्रतिभा को पहचानेंगे और अब तक के सबसे बड़े मनोरंजनकर्ताओं में से एक बनकर धमाकेदार वापसी करेंगे।